Hello everyone. So today we are going to start with our new chapter of literature, chapter number 6. This is Jody's Fawn. तो चैप्टर के नाम से हमें क्या थॉट आता है, हम क्या सोच सकते हैं कि इस चैप्टर में एक फ़ॉन है। अब फ़ॉन क्या होता है? फ़ॉन होता है डियर का बच्चा, ठीक है, या फिर डियर, डो, किसी का भी बच्चा। जैसे हिरन होता है उसके बच्चे को हम फ़ॉन कहते हैं, ठीक है। तो दिस इज़ जोडीज फ़ॉन। अब यहाँ पर जोडी एक लड़का है, जोडी का फ़ॉन। अब वो फ़ॉन जोडी का कैसे बना ये हम इस स्टोरी में पढ़कर पता करेंगे। Before you read, often instead of rushing to the doctor to treat a small cut or burn, we find quick and effective cures using things available at home. अब इन्होंने क्या कहा कि जब हम कभी घर पर होते हैं, हमें कभी, अ, हाथ हमारा जल जाता है या फिर, या फिर कभी कट लग जाता है, तो हम ऐसी छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर डॉक्टर के पास नहीं जाते कि हमें हमारा हाथ जल गया या फिर कुछ और। तो हम क्या करते हैं, घर पे ही घरेलू उपाय निकालते हैं उसका और उसे हम क्या करते हैं, अपने चोट पर लगा लेते हैं। जैसे हल्दी होती है लगाने के लिए, है ना, और भी कई चीज़ें होती हैं, कोलगेट लगाया जाता है जले पर। तो ये सब होम रेमेडीज़ होती हैं। रेमेडीज़ मतलब घरेलू उपाय जो हम ढूंढते हैं किसी भी चीज़ के लिए ताकि वो ठीक हो जाए, ठीक है। Can you think of some such home remedies for a cut on your knee, a burn on your arm, a bee sting? अब इन्होंने कहा क्या तुम किसी, अ, मतलब जो ये गिवन चोटें हैं इनका तुम होम रेमेडी घरेलू उपाय ढूंढ सकते हो? तो हाँ, हम इनका घरेलू उपाय ढूंढ सकते हैं। A cut on your knee, तुम्हारी नी पर अगर कट लगा है तो उसके ऊपर तुम अगर हल्दी लगाओगे तो वो ठीक हो जाएगा। A burn on your arm, अगर तुम्हारी बाजू जल गई है तो तुम उसके ऊपर क्या लगाओगे, कोलगेट लगा सकते हैं, ठीक है। अ बी स्टिंग, अब बी स्टिंग के ऊपर आप एंटीसेप्टिक भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब घरेलू उपाय होते हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं बजाय के डॉक्टर के पास जाने के लिए। तो in this story Jody's father has been bitten by a rattlesnake. He quickly kills a doe and uses its heart and liver to draw out the poison. Jody wonders what will happen to the little fawn left without a mother. अब इस स्टोरी में क्या है, जो जोडी के फादर हैं, जोडी का जो फादर है, ठीक है, उसको एक रैटल स्नेक ने बाइट कर लिया है, मतलब उसको एक सांप ने डस लिया है।
तो अब जब हमें कोई सांप डस लेता है तो उसका जो जहर होता है उसे जल्द से जल्द बाहर निकालना चाहिए, नहीं तो एक आदमी मर भी सकता है, ठीक है। तो जोडी के फादर को जो उस टाइम सही लगा उसने वो किया। उसके पास में एक डो थी, यानी कि फीमेल डियर थी, और उसने क्या किया, उसको मार के उसका जो हार्ट है और उसका जो लिवर है उसे इस्तेमाल किया जहर को बाहर निकालने के लिए, ठीक है। अब जो जोडी है उसका बेटा, वो सोचता है कि वो उसकी जो माँ है, किसकी, फ़ॉन की जो माँ है वो मर गई है, तो अब फ़ॉन का पीछे से ध्यान कौन रखेगा, उसकी सुरक्षा कौन करेगा, उसको खाना कौन लेके देगा, क्योंकि पहले ये सब चीज़ें उसकी मदर करती थी, ठीक है। Now the first part of the story begins here. Jody allowed his thoughts to drift back to the fawn. He could not keep it out of his mind. अब जो जोडी है उसके जो थॉट्स हैं किसके प्रति, फ़ॉन के प्रति, वो उसको बार-बार उसकी तरफ खींच रहा था, उसका जो दिमाग था उसकी तरफ खींचा जा रहा था कि उस जो वो फ़ॉन है उसका क्या बनेगा अब, क्योंकि उसकी मदर की डेथ हो चुकी है। He had held it in his dreams in his arms. He slipped from the table and went to his father bedside. अब वो क्या कर रहा था, मतलब वो उसको ये जो थॉट है वो सोने भी नहीं दे रहा था। उसके बाद he slipped from the bed table and went to his father's bedside. Penny lay at rest. अब उसके जो फादर थे उनका नाम था पेनी, पेनी बैक्स्टर, ठीक है। तो पेनी को क्योंकि सांप ने डसा हुआ था तो वो थोड़ा बीमार था, तो वो रेस्ट कर रहा था, ठीक है। और जोडी टेबल पर बैठा था, वहाँ से वो जल्दी से उतरकर अपने फादर की बेड साइड, मतलब उनके बेड के पास जाकर बैठता है। His eyes were open and clear but the pupils were still dark and dilated. अब जो पेनी की आँखें थी वो क्या थी, वो खुली थी, ओपन थी, ठीक है, बट इतने अंधेरे में भी जो उसके प्यूपिल थे, प्यूपिल क्या होते हैं, जो वो ब्लैक चीज़ होती है हमारी आँख की, उसे प्यूपिल कहा जाता है, ठीक है। They were still shining, okay. Jody said how are you feeling pa. Jody ने अपने पापा से पूछा कि how are you feeling father, तुम कैसा अब फील कर रहे हो। Just fine son, old death has gone thieving elsewhere but wasn't it close shave. अब देखो यहाँ पर हमें साइड में जो मीनिंग्स हैं वो गिवन है। देखिए यहाँ पे लिखा है क्लोज शेव का मतलब है अ नैरो एस्केप, ठीक है। हमने यहाँ पर एक वर्ड पढ़ा डिलेटेड, उसका मतलब है इनलार्ज्ड, ठीक है, मतलब उसके बड़े-बड़े प्यूपिल थे।
तो अब क्या है? Just fine son, old death has gone thieving elsewhere, but wasn't it close shave. मतलब कि इसके फादर उसको क्या बोल रहे हैं कि अब मैं अच्छा फील कर रहा हूँ, लेकिन क्या तुम्हें ये भी लगता है कि मेरे आज बिल्कुल करीब से मौत को मैं छूकर आज वापस आया हूँ। हम ऐसे कहते हैं अगर हमें कुछ बहुत ही ज़्यादा भयानक हो जाए लेकिन हम फिर भी बच जाते हैं, जैसे पेनी के साथ हुआ, उसको सांप ने डस लिया, मरने वाला था लेकिन फिर भी वो बच गया। I agree, Penny said. I am proud of you boy, the way you kept your head and did what was needed. अब केप्ट योर हेड का क्या मतलब है? Stayed calm in a difficult situation. अगर कोई भी सिचुएशन खड़ी हो जाती है, ऐसी स्थिति खड़ी हो जाती है जहाँ पर कुछ बहुत मतलब गलत हो गया हो, वहाँ पर हमें अपने दिमाग से कामली कैसे काम लेना है उसको अप्रिशिएट करते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं पेनी बैक्स्टर। तो पेनी बैक्स्टर अपने बेटे को ये कहता है कि मुझे तुम्हारे ऊपर मान है कि तुमने सही सिचुए-, ऐसी सिचुएशन में भी अपने दिमाग का सही उपयोग किया। ठीक है। Pa, yes son. Pa, do you do you recollect the doe and the fawn. अब जो जोडी है वो अपने फादर से पूछता है कि क्या तुम्हें वो फॉन याद है, उस डो का फॉन याद है तुम्हें? तो I can never forget them, the poor doe saved me, that's certain. अब उसके जो फादर हैं वो क्या कहते हैं कि मैं तो उन्हें कभी भूल ही नहीं सकता क्योंकि उनकी वजह से मेरी आज मैं यहाँ जिंदा हूँ। ठीक है, आज मेरी जान बची उनकी खातिर। Pa, the fawn may be out there yet, it might be hungry and very scared. अब जोडी क्या बोलता है अपने फादर से कि जो फॉन है वो अभी भी बाहर ही होगा, उसको भूख लगी होगी, वो डरा हुआ भी होगा क्योंकि वो इससे पहले कभी भी अकेला नहीं रहा, तो क्या पता वो डरा भी हो। ठीक है, आई सपोज सो। अब ये डायलॉग किसने बोला? उसके फादर ने। Pa, I am a big boy now and I don't need to drink milk. उसने अपने फादर से क्या बोला कि अब मैं बड़ा हूँ, मुझे मिल्क की, दूध की ज़रूरत नहीं है। Why don't I go and see if I can find the fawn. Jody अपने फादर से परमिशन ले रहा है कि तुम्हें क्या लगता है कि क्या मुझे जाना चाहिए, and should I take the fawn, मतलब क्या मुझे वो फॉन को ढूंढ लेना चाहिए। And bring it here, bring it here कहाँ मतलब उस, उनके घर में लाने की वो परमिशन जो है वो ले रहा है। And raise it.
अब वो जोड़ी क्या बोल रहा है कि वो जो फ़ोन है उसको पाल पोस कर हम बड़ा कर सकते हैं, क्योंकि जो उनकी मदर है उस, उसको पैनी ने मारा एक टाइप से, तो यहाँ पर यही है कि हमें उसका पे बैक करना पड़ेगा। Penny lay quiet staring at the ceiling. Ceiling क्या होती है? छत ऊपर की, जैसे हम बेड पर लेटे होते हैं, हमारा सिर ऊपर होता है तो हमें छत दिखती है, तो वैसे ही पैनी जो है चुपचाप लेटे रहे और उन वो छत को स्टेयर कर रहे थे, देख रहे थे। Boy you have got me hemmed in. Hemmed in का मतलब है caught in a situation where one can't say no. Hemmed in मतलब कि एक ऐसी सिचुएशन जहां आप किसी चीज़ को मना नहीं कर सकते, ठीक है। सो, उसने क्या कहा जोड़ी को, पैनी ने कहा कि तुम मुझ तुमने मुझे एक ऐसी स्थिति में खड़ा कर दिया है जहां मैं तुम्हें मना भी नहीं कर सकता। It won't take much to raise it pa, it will soon start eating leaves and acorns. Acorns क्या होते हैं? स्मॉल ब्राउन नट्स होते हैं, ठीक है। अब इसने क्या कहा जोड़ी ने कि उसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा बड़े होने में, वो जल्दी ही अपना जो ग्रास वगैरह है वो खाना स्टार्ट कर देगा। You are smarter than boys of your age, we took its mother and it wasn't to blame. Surely it seems ungrateful to leave it to starve. Son, I can't say no to you. I never thought I did ever live to see another day. अब क्या कह रहे हैं उसके फादर, कह रहे हैं कि तुम अपनी एज के बच्चों से ज़्यादा स्मार्ट हो, ठीक है। We took its mother and it wasn't to blame. अब इन्होंने क्या कहा कि जो वो फ़ोन था हमने उसकी मदर को मार दिया, ठीक है। We took its mother and it wasn't to blame, मतलब कि जो वो था हमारा फ़ोन था, he was no one to blame it, okay. Surely it seems ungrateful to leave it to starve. तो ये एक बहुत ही निर्दयी भाव है अगर हम उस फ़ोन को, उसके बच्चे को ऐसे ही छोड़ दें, कैसे ऐसे ही भूखा छोड़ दें उसको, मतलब अपना अपने आप देख लेगा वो, लेकिन हमें ऐसे ऐसे नहीं करना चाहिए क्योंकि उसकी मदर को हमने मारा है, तो हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम उसकी हेल्प करें। So I can't say no to you, I never thought I did ever live to see another day. तो उसके जो फादर हैं वो कहते हैं कि मैं तुम्हें मना नहीं करूँगा, जाओ, ठीक है, बिकॉज उनकी वजह से आज मैं यहाँ ज़िंदा हूँ। Can I ride back with Millwheel and see if I can find it? अब जोड़ी यहाँ पूछ रहा है कि क्या मैं मिलवील, मिलवील कौन है? पेनी बैक्स्टर का फ्रेंड है मिलवील। तो वो क्या पूछता है जोड़ी, क्या मैं मिलवील के साथ चला जाऊं और फ़ोन को ढूंढ लूं? Tell your ma I said you can go. अब पेनी बैक्स्टर ने जोड़ी को कहा कि अपनी मदर को बता दो कि मैंने तुम्हें जाने के लिए परमिशन दे दी है।
He sidled back. अब sidled back, walked back quietly, trying not to be noticed. अब जो वो बच्चा था, कौन? जोडी, वो ऐसे चला जैसे कि कोई उसे नोटिस ना करे। To the table and sat down. His mother was pouring coffee for everyone. He said, Ma, Pa says I can go bring back the fawn. अब जोडी अपनी मदर के पास जाता है, उसकी मदर उस टाइम कॉफ़ी जो है वो सबके लिए डाल रही थी। तो अपनी मदर से जोडी पूछता है कि माँ, मुझे फादर ने परमिशन दे दी है कि I can go and find the fawn, कि मैं जाकर उस फ़ॉन को ढूंढ सकता हूँ और उसे यहाँ ला सकता हूँ। She held the coffee pot in mid-air. What fawn? The fawn belonging to the doe we killed. We used the doe's liver to draw out the poison and save Pa. अब उसकी मदर को एकदम से ऐसे शौक हुआ सुनकर कि ये जाएगा उसको ढूँढने के लिए, वो तो अभी खुद बच्चा है। कौन? जोडी, ठीक है। तो उसके हाथ में जो कॉफ़ी की केटल थी, कॉफ़ी का पॉट था, वो ऐसे ही मिड एयर में, मतलब हवा में ऐसे ही रह गया, उसका हाथ वहीं पर हैंग हो गया एक टाइप से। और वो पूछती है उससे, व्हाट फ़ॉन, मतलब कौन फ़ॉन, कैसा fawn? The fawn belonging to the doe we killed, we use this liver. मतलब उन्होंने कहा, जोडी ने उसको, उनको बताया कि वो फ़ॉन जिसको हमने मार दिया था अपने फादर की लीवर, उसका जो लीवर है यूज़ किया था फादर की पॉइजन जो है उसे आउट करने के लिए, मतलब उसकी जो पॉइजन है उन्हें ड्रॉ आउट करने के लिए। तो अब क्या हुआ, she gasped. Well, for pity sake, Pa says it would be ungrateful to leave it to starve. Doc Wilson said, that's right ma'am, nothing in the world comes quite free. The boy's right and his daddy's right. अब जो उनकी मदर थी उन्हें दो मिनट के लिए यकीन ही नहीं हुआ कि जोडी जाएगा और फ़ोन को ढूंढ कर आएगा, बिकॉज वो अभी खुद छोटा था। Well pity for, well for pity sake, pity sake यानी कि दया आ जानी किसी पर, ठीक है। तो उन्होंने क्या कहा कि जोडी अब अपनी मदर से कह रहा है कि फादर जो उसके पापा हैं वो कह रहे हैं कि ये निर्दयी लगेगा अगर हमने उस फ़ोन को ऐसे ही जंगल में छोड़ दिया, इतनी छोटी उसमें एज में, हमें उसको जाकर लाना चाहिए और उसका ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि they were the only one, वो ही ऐसे लोग थे जिन्होंने उनकी मदर को मारा अपने बेनिफिट के लिए, ठीक है। अब डॉक विल्सन कौन है? ये भी पेनी बैक्स्टर के फ्रेंड हैं और वो अपनी जो उनकी मदर है, जोडी, जोडी की मदर है, उनको बोलते हैं कि ये बिल्कुल सही कह रहे हैं मैम, Why? Because nothing in the world comes quite free. अगर मतलब nothing in the world comes quite free का मतलब है कि इस दुनिया में अगर आपने किसी से कुछ लिया है तो उसको उसका पे बैक करना पड़ेगा। कुछ भी फ्री का नहीं आता है इस दुनिया में। अगर आपने उनकी फ़ोन की मदर को मारा है तो उसका पे बैक आपको करना पड़ेगा। अब डॉक विल्सन कहते हैं कि Jody is right and his father is also right. Okay, well, she sat down the pot helplessly. Well, if you will give it your milk, we have got nothing else to feed it. अब उसकी जो मदर हैं वो चेयर पर बैठती हैं हेल्पलेसली, मतलब बहुत ही ज़्यादा हेल्पलेसली वो उस चेयर पर बैठती हैं। She sats down with the pot and वो बोलती हैं कि ठीक है, तुमने अगर उनको फ़ोन को लेकर आना है, because फ़ोन भी छोटा है, वो भी दूध ही पीता था और जोडी भी दूध पीता था, तो उनके पास जोडी के लिए ही मिल्क बहुत मुश्किल से जो है वो ले लेके आते थे। तो वो उनको ये हो रहा है कि जोडी के लिए मिल्क कम है और एक फ़ोन और आ जाएगा तो उसके लिए मिल्क की अरेंजमेंट जो है वो कहाँ से करेंगे। तो उन्होंने क्या कहा कि जोडी ठीक है, तुम ले आओ फ़ोन, लेकिन तुम्हें अपना जो तुम दूध पीते हो उसका हाफ शेयर किसको देना पड़ेगा, फ़ोन को देना पड़ेगा। Millwheel said, come on boy, we have got riding, we have got to get riding. Millwheel ने किसको कहा भी ये जोडी को कहा कि आ जाओ हम चलते हैं फ़ोन को ढूँढने। Ma Baxter asked anxiously, you will not be gone long. जो अब उसकी मदर थी उन्होंने क्या पूछा जोडी से कि तुमको ज़्यादा टाइम तो नहीं लग जाएगा, will it be so long, ठीक है। Jody said, I will be back before dinner for sure. Millwheel mounted his horse and pulled Jody up behind him. He said to Millwheel, do you think the fawn's still there? Will you help me find him? अब क्या हुआ, जोडी ने अपनी मदर से कहा कि mom we will be back, हम डिनर से पहले पहले वापस आ जाएँगे, कोई बात नहीं। और मिलव्हील ने फिर अपना जो हॉर्स है उसकी जो वो रोप होती है उसे खींचते हुए हॉर्स को पुल किया और जोडी को अपने पीछे बिठाकर दे वर वेंट। ओके, एंड उसके बाद he said to Millwheel, do you think the fawn's still there. उन्होंने पूछा कि क्या तुम्हें लगता है फ़ॉन वहीं होगा, अगर होगा क्या तुम उसे ढूँढने में मेरी मदद करोगे। We'll find him if he is alive, how you know it's he, it's a he. तो अब जोडी ने उसका आंसर दिया, वो बोलता है अगर वो ज़िंदा होगा तो हम उसे श्योरली ढूंढ लेंगे। अब उसने यहाँ पर एक प्रोनाउन यूज़ किया है ही फॉर द फॉन। अब Penny, sorry not Penny, Mill Wheel उनसे पूछते हैं कि तुम्हें कैसे पता कि वो ही है, शी नहीं। तो उसका आंसर दे रहा है जोडी कि the spots were all in a line on a doe fawn. Pa says the spots are every in every way every which way. Okay, so जो एक मेल डियर होता है उसके जो स्पॉट्स होते हैं बॉडी पर, जो वाइट वाइट कलर के जो दाग होते हैं वो एक सीधी लाइन में होते हैं, और जो एक फीमेल डियर होती है जो उसके स्पॉट्स होते हैं वो स्कैटर्ड होते हैं हर जगह पर।